मेहरोली बिधान सबा की किसंगर जनता को आज अर्विन केजी वाल ने दिया एक सौगाट क्रिस्मिस के मौके पर यहां पर 18 लाख यूजियर का उडगाटन किया गया जियां यूजियर का उडगाटन करने के लिए दिली के मुकमतरी अर्विन केजी वाल पहुंचे वहीं स्थानी विधायक नरेश ज्यादो भी इस कारके में उपस्तित रहे महरोली के स्थानी विधायक नरेश ज्यादो हैं जिनके कथक परियासों के बाद दिली के महरोली इलाके में लोगों को पानी की समस्या सब निजात मिलेगी उसी कायरकम में आज दिली के मुक्मेंतरी अर्विंज केजीवाल पहुंचे और इस उजियार का उड़गाटन किया यहां पर 18 लाक छमता की टंज से जो उजियार का उड़गाटन केजीवाल ने किया उसका जनता ने भी बहुत बढ़ चड़कर समर्थन किया हजारों की तलोग के यहां पर पहुंचे और हजारों लोगों ने अर्विंज केजीवाल का धन्यवाद किया घरगर पानी को अचा के अपने खोड़ कमा लिया और एक और मेरी इच्छा है हर पहले मैंने अपने लिए ये काम सोचा था कि सबसे पहले युद्ध करते जितने जी पैसे खर्च करने पड़े हैं हमने खूब पैसे खर्च करें इसके उपर क्यूंकि पानी की बात पैसे की कमी नहीं हो लिए हमने पहला मैंने अपने लक्ष रखा घर घर तक पाई पाई पहुंचा दो तूटी से पाई पिना दो दूसरा मेरा लक्ष है कई लाके में को अपिन नहीं आपता ज़रा तो बोले चार दिन में एक वार पाई आता है कई लाके ऐसे हैं जब दो दिन में एक पर पानी आता है, कई लाके ऐसे हैं जब जिन में एक घंटा पानी आता है, आपर घंटा पानी आता है, अब मेरा लक्ष है, और मैं बड़ी सोच समझ के कह रहा हूं, और जो मैं कहता हूं, मैं करके दिखाता हूं, मैं भी इंजीनियर ह पढ़ादी खंसारी प्लाणीं करके fingertipsusa में ऑगले पान साल में । 24 अबिस घ्रट Agency में पानी को इस दो घुपमा करिग घुपमा में। तक अलगे को परी को क्यों जिटा ख developmental क्यों किलिए 20 अनुस्षी है अगले पानीं साल में अगले ने पानी आएगा और टूती से इतना साफ पानी आएगा सीधे ओख लगा के पानी के लिए ना अंटर की जिवोट लिए जो जाटन क्या गया अभी हम किशंगड गोशाला में केजरिवाल साभ यहां बठाए थे और किशंगड महरूली गोशाला यहां पर जो दूजियार बना है 18 लाग लेकर उसका इन्वरेशन आज किया है उन्होंने इससे वाड नंबर दो वाड नंबर तीन महरूली और पर फाइदा मिलेगा यहां पर पूरे के पूरे महरूली के अंदर 80% नई पाइपलाइन डाली गई है जैसा मानिय केजरिवाल साभ ने भी कहा कि 93% तक पूरी दिल्ली में डल सुकी है उसमें हमारा एरिया भी है केवल पूरी दिल्ली में 7% बची है कितने वार्स को पानी क कि बहुत बड़ी समस्या थी जब मैं 2015 में यहां पर विदायक बनके आया बहुत डिफीकर्ट प्रोजेक्ट बंद हो चुका था सीब्याइक कि आज यहां पर उन्होंने इनुगर्ट किया है और पूरे एरिया के लोगों को पारी का बहुत फाइदा मिलेगा लोगों का आर अगले तीन महीने के अंदर यह जो इसका कैश्मेंट एरिया इसमें सारे एरिया में पूरे के खुरे एरिया में वाकाइदा कनेक्शन्स नहीं दिये जाएंगे नई लाइनों से मिलेंगे और सारे के सारे एरिया में आज केश्रिवाल साब ने भी वादा किया है कि अगली सरकार आजाएगी तो 24x7 आपको टूटियों से पानी मिलेगा और यह पिछले अगले